Welcome to my channel. Friends, मेरा नाम लता है और आज मैं आपके साथ prayer Plant के ऊपर जानकारी शेयर करूंगी और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी करूंगी कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आ रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए ज़रूर सोच लें। सामने जो स्क्रीन पे आप प्लांट देख रहे हैं इसको कैलेथिया भी कहते हैं और जनरल भाषा में इसको prayer Plant कहते हैं। और ये प्लांट फ्रेंड्स है तो वैसे Indoor plant है, लेकिन हम इसको आउटडोर भी रख सकते हैं अगर हम थोड़ी सी प्रिकॉशंस लेते हैं। बाकी प्लांट्स के कंपैरिजन में ये प्लांट एकदम से ऐसा नहीं है कि हम इसको नर्सरी से ले आएँ और ये आराम से हमारे घरों में चलता रहे और जब हमारा मन करे हम इसको पानी दे दें, कभी भूल भी जाएं तो भी ये उगे। जैसे कि नॉर्मली कई प्लांट्स होते हैं ना, house plants low care plants होते हैं, इजी टू care और ज़ीरो मेंटेनेंस होती है। फ्रेंड्स, वैसा इस प्लांट के ऊपर अप्लाई नहीं होता है। अगर आपको रियली अगर आपको गार्डनिंग करना है या फिर आप बिगिनर हैं तो आप इमीडिएटली इस प्लांट को नहीं ख़रीदें, लेकिन अगर आपको ये प्लांट कहीं नर्सरी में दिख जाए और बहुत पसंद आ जाए तो फिर आपको जो care उसकी करनी है तो वो मैं जानकारी आपको अपने एक्सपीरियंसेस के बेसिस पे दे देती हूँ। जो जो गलतियाँ मैंने शुरू में करी थी जिससे कि ये प्लांट मेरा एक प्लांट तो मर ही चुका है। तो पहली बात तो ये है फ्रेंड्स कि इसको ना सीधी सनलाइट में आप कभी ना रखें, और उससे ये है कि आपने अपने प्लांट को बहुत बड़ी इमरजेंसी में माने डाल दिया। जो आप अभी देख भी रहे होंगे सामने, अगर आप ध्यान से नोटिस करें तो कुछ पत्ते इसके कर्ल हुए हुए हैं, उनके मार्जिन्स मुड़ से रहे हैं, ऑटोमेटिकली ये हो रहा है, और कुछ पत्तों में ऐसा नहीं हो रहा है। और ये यही इसकी विशेषता है कि सीधी धूप इसको बर्दाश्त नहीं होती है। और ये एक defense mechanism समझ लिया, एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज़्म ये प्लांट करता है जब उसको सीधी धूप पड़ती है कि पत्तों को मोड़ लेता है। और आप इसके leaves की अगर ब्यूटी देखें तो आपको खुद में बहुत अच्छा लग रहा होगा कि फ्रंट से ये दो शेड्स हैं इसके, ग्रीन के, और बैक साइड पे ये प्लांट है light maroon magenta pink colour का, बहुत सुंदर इसके leaves लगते हैं। और इसी प्लांट पे एक और video भी मैंने करा था, वो मैंने लिंक लगाया है, आप देखना। वो भी prayer Plant ही है, उसका नाम भी कैलेथिया है, लेकिन वो थोड़ा सा उसका लीफ का साइज़ और शेप थोड़ी डिफरेंट है और उसका रख रखाव दोनों का हालांकि सेम है। और बेस्ट ये चलते हैं इंडोर्स, लेकिन फ्रेंड जैसा कि होता है हम प्योरली इंडोर्स तो नहीं रख सकते प्लांट्स को अपनी photosynthesis के लिए, सनलाइट थोड़ा चाहिए ही होता है। तो वीकेंड पे जब भी आपको छुट्टी हो तो आप दस बारह दिन में इसको थोड़ा बाहर लेकर के आएँ, धूप में रखें और ताकि ये अच्छे से आपके साथ ग्रो करता रहे और आपके घर में बना रहे। और आप इसको बिल्कुल भी लो लाइट में रख देते हैं और बाहर नहीं लाते हैं, सनलाइट का कोई एक्सपोज़र नहीं देते, तो भी ये प्लांट की हेल्थ के लिए अच्छा नहीं है। और अगर इसको बिल्कुल बाहर छोड़ देते हैं तो भी ये प्लांट मर जाएगा। तो ये है इसकी प्लेसमेंट की जानकारी कि कैसे इसको प्लेस करना है। थोड़ा सा care ये माँगता है। फिर हम बात करें कि इसकी मिट्टी हमने कैसे बनानी है। फ्रेंड्स, हम जब भी नर्सरी से प्लांट लाते हैं और उसको जब हम अपने पॉट में लगाते हैं तो अक्सर हमने देखा होता है कि हमारे प्लांट्स मर जाते हैं या फिर उनकी ग्रोथ रुक जाती है। और ये प्लांट भी उन्हीं प्लांट्स में से है। तो बेहतर रहता है कि हम अपनी मिट्टी घर पे बना लें। तो इस प्लांट के लिए आपको जो मिट्टी बनानी है वो ऐसी होनी चाहिए कि जिसमें मॉइस्चर बना रहे। और आप नॉर्मल जो मिट्टी बनाते हैं जिसमें कि हम एक पोर्शन सॉइल लेते हैं, एक पोर्शन सैंड लेते हैं, एक पोर्शन हम खाद मिलाते हैं, तो वो हमारी जनरल सभी प्लांट्स के लिए यूज़फुल होती है। लेकिन जब हमने ये वाला प्लांट उगाना है या इंडोर कोई भी प्लांट उगाना है तो हमें थोड़ी सी cocopeat और मिलाना पड़ती है, या फिर कोई हैंगिंग प्लांट मिलाना है उसमें भी cocopeat. तो cocopeat आप कमर्शियली भी ले सकते हैं, नर्सरीज़ में मिल जाती है। नहीं तो मैं जनरली क्या करती हूँ, जब मैं नारियल की मिठाई बनाती हूँ तो उसके जो नारियल के बाहर का छिलका होता है वो मैं बचा के रख लेती हूँ और उससे मैं अपने घर पे ही cocopeat बनाती हूँ और मट्टी में मिला देती हूँ। तो ये हो गई इसकी सैंड की सॉइल की जो प्रपोर्शन बनाना है हमने। फिर हम बात करें इसकी वाटर रिक्वायरमेंट कैसी है। पानी आप इसको ओवर watering तो करेंगे ही नहीं, वो तो हमें किसी भी प्लांट में नहीं करना होता। और जब आपने इसको पानी देना है तो थोड़ा सा आप इसकी एक बार मट्टी चेक कर लें, गीली है तो फिर ना दें। और अगर ऊपर की लेयर एक डेढ़ इंच की आप देखें कि सूख गई है तो फिर आप थोड़ा थोड़ा इसको पानी डालें। और नीचे ड्रेनेज होल्स आप पॉट में बना के हमेशा रखें ताकि एकदम से पानी ड्रेन भी हो जाए। और ऑलरेडी हमने cocopeat डाली है तो उसमें मॉइस्चर सारा होल्ड हो जाता है। तो दो दिन तक इस प्लांट को इंडोर्स रखते हैं तो पानी की ज़रूरत नहीं रहती है। और खिड़की के पास रखेंगे आप इसको तो बहुत ही अच्छा है, बहुत इसकी अच्छी ग्रोथ होती है। और बस इतना ही आपने care करना है। और खाद के लिए जनरली मैं तो होममेड ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र डालती हूँ और चाय की पत्ती मैं इसमें डाला करती हूँ, सुखा के डाल देती हूँ कभी-कभी, वैसे ही नहीं तो चाय को उबाल करके, कभी-कभी ग्रीन टी एक्सपायर हो जाती है, उसको उबाल करके छान के पौधे में आप डाल सकते हैं। तो एन पी के इसको चाहिए होता है अपनी अच्छी ग्रोथ के लिए, जो कि हमें इजीली चाय की पत्तियों में मिल जाता है। आशा करती हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। Thank you and bye.